Hello and welcome to my channel. मेरा नाम विजय है और आज की वीडियो का टाइटल है Java program for swapping of two numbers using third variable. तो दोस्तों, स्वैपिंग करना है मतलब मुझे क्या करना है, दो नंबर की जो वैल्यू है मुझे इंटरचेंज करना है। तो इस प्रोग्राम में मुझे एक्सपेक्टेड आउटपुट है कि सबसे पहले एक मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए कि enter any two numbers. Suppose I am entering 5 and 10, तो एक मैसेज डिस्प्ले होना चाहिए कि before swapping a is equal to 5 and b is equal to 10। और फिर लास्ट में हमारा आउटपुट आना चाहिए after swapping a is equal to 10 and b is equal to 5। मतलब a की वैल्यू b को चली गई और b की वैल्यू a को चली गई। तो यहाँ पर स्वैपिंग के लिए हम नंबर ऑफ टेक्निक यूज कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम स्वैपिंग थर्ड वेरिएबल का यूज करके करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए तो इसका हम लॉजिक देखते हैं। अब जैसा कि मेरे पास दो नंबर है, एक है a is equal to 5 और दूसरा है b is equal to 10। अब मुझे क्या करना है, एक थर्ड वेरिएबल लेना है जिसकी मदद से मुझे इनकी वैल्यू इंटरचेंज करना है। ठीक है, तो यहाँ पे एक टेम्प नाम का एक मैंने वेरिएबल लिया है जिसकी इनिशियल वैल्यू है 0। अब मैं क्या करूँगा, इस a की जो वैल्यू है ये मैं इस टेम्प में असाइन करूँगा। ठीक है, तो देखिए क्या होगा फिर उसके बाद। तो जैसा मैंने a की वैल्यू टेम्प में असाइन कर दी तो टेम्प की वैल्यू अभी हो गई 5। ठीक है, अब मैं क्या कर सकता हूँ, अब मैं b की वैल्यू a में असाइन करूंगा। देखिए तो अभी क्या हो गया है, b की वैल्यू a में चली गई तो a की वैल्यू होगी 10, जो कि a की वैल्यू पहले क्या थी 5, लेकिन अभी होगी 10। और लास्ट में हम क्या करेंगे, इस टेम्प की वैल्यू b को असाइन कर देंगे। तो देखिए b की वैल्यू होगी 5। इस तरीके से हम थर्ड वेरिएबल का यूज करके दो वेरिएबल की वैल्यूज इंटरचेंज कर सकते हैं, स्वैप कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए इसके लिए अभी हम java का प्रोग्राम लिखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं यूटिल पैकेज को इंपोर्ट करने वाला हूँ। इसका रीज़न ये है कि मैं यूज़र से दो वैल्यूज़ रीड करने वाला हूँ और उसके लिए मैं स्कैनर क्लास का यूज़ करने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए हम पहले स्कैनर का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। दोस्तों स्कैनर क्लास के बारे में अगर आपको कुछ भी पता नहीं होगा तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, उसकी लिंक मैंने ऊपर दिया है, आप वो वीडियो एक बार देख सकते हो। ठीक है, तो अगर मुझे यूजर से इनपुट रीड करना है कंसोल से तो I can use scanner class. तो इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ मैं, स्कैनर sc, फिर लिख रहा हूँ न्यू और यहाँ पर स्कैनर का कंस्ट्रक्टर। ठीक है, और यहाँ पर लिखूंगा मैं एक क्लास that is system.in। अब ये क्या कर लिया हमने, यहाँ पर स्कैनर का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया, क्योंकि इस ऑब्जेक्ट के साथ में हम वैल्यूज को रीड करेंगे कंसोल के ऊपर से। अब यहाँ पे दोस्तों मुझे तीन वेरिएबल डिक्लेयर करना है, a, b और टेम्प।
ठीक है, ये तीन वेरिएबल क्यों यूज कर रहा हूं मैं? दो वेरिएबल में तो मेरे नंबर रहेंगे और टेम्प में क्या रहेगा, टेम्परेरी स्टोरेज रहेगा, जो टेम्परेरी नंबर मैं इसमें स्टोर करने वाला हूँ। चलिए, तो अब यूजर को एक मैसेज हम डिस्प्ले कर देते हैं। यूजर को मैसेज डिस्प्ले करने के लिए हम यहाँ लिखेंगे system.out.println enter two number, enter two numbers। फिर यूजर जो भी नंबर एंटर करेगा उसको पहले मुझे स्टोर करना है ए में, तो यहाँ लिख रहा हूँ मैं ए, फिर लिखूंगा नेक्स्ट int। Next int इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि मैं इंटीजर नंबर रीड कर रहा हूँ और जो भी नंबर मैं रीड करूंगा वो स्टोर हो जाएगा ए में। फिर मैं लिखूंगा बी नेक्स्ट int, क्योंकि दूसरा नंबर भी मैं जो रीड कर रहा हूँ वो भी इंटीजर है, इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे नेक्स्ट int। लेकिन दोस्तों ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, तो यहाँ पर सिंपली ऐसी मेथड लिखने से नहीं चलेगा। ये जो मेथड है ये है स्कैनर क्लास की मेथड, तो इन्हें एक्सेस करने के लिए मुझे स्कैनर क्लास का ही ऑब्जेक्ट यूज करना होगा। तो यहाँ पर लिखूंगा मैं sc.nextInt, similarly यहाँ पर भी sc.nextInt। इससे क्या हो जाएगा, दोनों नंबर हम कंसोल से रीड करके a और b में स्टोर करेंगे। चलिए, तो इसके बाद आप क्या करेंगे, हम एक मैसेज यूजर को डिस्प्ले कर देते हैं कि before swapping a is equal to this and b is equal to this, मतलब जो भी वैल्यू यूजर ने एंटर किया होगा वो। सो यहाँ लिख रहा हूं मैं before swapping a is equal to, यहाँ लिखूंगा मैं a plus, फिर से double quotation, and b is equal to plus b। ठीक है, चलो ये मैसेज तो यूजर को डिस्प्ले हो गया है, जो वैल्यूज उसने एंटर किया है तो उसके लिए मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा बिफोर स्वैपिंग ए की वैल्यू 5 बी की वैल्यू 10, अगर उन्होंने 5 और 10 एंटर किया होगा। तो दोस्तों अब आता है प्रोसेसिंग वाला पार्ट, जहां पर मुझे क्या करना है, ये दोनों नंबर को इंटरचेंज करना है, स्वैप करना है। तो अभी जो लॉजिक मैंने आपको समझाया था बस वही लॉजिक यहाँ पे हमें in the form of statement लिखना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमारा जो ए वेरिएबल है उसकी वैल्यू हम टेम्प में स्टोर कर देंगे। तो यहाँ लिख रहा हूं मैं temp is equal to a। उसके बाद आप क्या करेंगे, ए में हम स्टोर करेंगे बी की value, so a is equal to b। चलो ए की वैल्यू तो चेंज हो गई, अब मुझे क्या करना है, मुझे बी की वैल्यू चेंज करना है। सो यहाँ लिखूंगा मैं बी। अब मैं अगर b is equal to a लिखता हूँ तो a की जो लास्ट वैल्यू है, last updated, that is suppose 10, वो b में चले जाएंगे, मतलब b की वैल्यू चेंज नहीं होगी। सो b की वैल्यू चेंज करने के लिए मुझे यहाँ लिखना होगा टेम्प। तो इन तीन स्टेटमेंट की वजह से क्या हो जाएगा, जो स्वैपिंग है वो हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक मैसेज यूजर को डिस्प्ले कर देंगे कि after swapping a is equal to this and b is equal to this, मतलब जो भी उनकी वैल्यूज होगी वो। चलिए, तो अभी इसे हम कंपाइल करते हैं। तो कंपाइल करने के लिए मुझे लिखना होगा java c और फिर लिख रहा हूँ मैं फाइल का मेरे नाम, that is swap.java। तो दोस्तों यहाँ पे कोई एरर नहीं है। अब मैं इसको रन कर रहा हूँ, यहाँ लिख रहा हूँ java swap क्योंकि ये क्लास फाइल है। मैसेज डिस्प्ले हुआ है enter two number, suppose I am entering 5 और 10। देखिए मैसेज क्या आया है हमें कि before swapping a is equal to 5, b is equal to 10, after swapping a is equal to 10 and b is equal to 5। I hope आपको वीडियो जो है दोस्तों ये समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.